नमस्कार, आप देख रहे हैं mh1 prime, मैं हूं आपके साथ खुशबू शर्मा। शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। Rewari में दर्दनाक सड़क हादसा हुआ। सड़क हादसे में 5 लोगों की मौत हो गई है। यह हादसा दिल्ली जयपुर हाईवे पर हुआ, जहां तेज रफ्तार कार एक ट्रक से जा टकराई। मारे गए लोगों में 2 महिलाएं भी शामिल हैं। बताया जा रहा है कि ये सभी लोग जयपुर के गांव सामदा के रहने वाले हैं और तेज रफ्तार कार की ट्रक से टक्कर होने पर एक बड़ा हादसा सामने आया। इस हादसे में 5 लोगों की मौत हो गई है और 2 महिलाएं भी इन मृतकों में शामिल हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी श्याम बाटला जुड़ गए हैं। श्याम, कैसे हुआ यह हादसा?
खुशबू देखिए, आपको बताना चाहेंगे कि जयपुर के समादा गांव के ये लोग रहने वाले थे। क्रूजर गाड़ी में अपने दादा की अस्थियां प्रवाहित करने के बाद ये वापस जयपुर गांव के अंदर अपने लौट रहे थे। सुबह लगभग 5:15 बजे का वक्त था। एक ट्रक जो है वो काफी तीव्र मोड़ है जिसे ओडी कट कहते हैं, national highway number 48 Delhi Jaipur road पर स्थित है। पहले भी यहाँ पर कई बार हादसे हो चुके हैं। उनका मुख्य कारण ये है कि जो मोड़ है वो काफी तीव्र है और सामने से आता हुआ व्हीकल या रुका हुआ व्हीकल चालक को दिखाई नहीं देता और यही कारण है कि आए दिन हादसे होते हैं। लेकिन ये जो रात में आज सुबह जो एक्सीडेंट हुआ, ये वाला तस्वीरें जो है वो काफी विचलित कर देने वाली है। क्रूजर गाड़ी में जो 17 लोग थे वो खड़े ट्रक के अंदर क्रूजर गाड़ी के जो ड्राइवर था उसको नींद आ गई और नींद के कारण से ये हादसा हुआ, जिसमें 2 महिलाओं सहित 5 लोगों की मौत हो गई, जबकि 12 लोग घायल हैं। 2 की स्थिति अभी भी काफी नाजुक बनी हुई है, जिन्हें बावल के अलग अलग अस्पतालों के अंदर भर्ती कराया गया और जहां उनका उपचार चल रहा है। जी खुशबू।
अब इस पर प्रशासन का क्या कहना है इस पूरे घटनाक्रम पर?
खुशबू देखिए, अभी प्रशासन कुछ भी कैमरे के सामने बोलने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि प्रशासन निश्चित रूप से जो सवालिया निशान है वो पुलिस प्रशासन के ऊपर लग रहा है कि ये हादसा पहली बार ऐसा हादसा नहीं हुआ। यहाँ करीब 50 हादसे इस तरीके के पहले हो चुके हैं, कई लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। बावजूद उसके ना तो यहाँ पर कोई ट्रैफिक लाइट्स हैं और ना ही कोई इंडिकेटर्स दिए हुए, क्योंकि मोड़ काफी तीव्र है और ऐसे मोड़ पर जो गाड़ियां स्पीड पर चलती है, 140 की स्पीड से कम गाड़ी नहीं होती, उधर से स्पीड और इधर से इंडिकेटर्स का ना होना शायद हादसों की ये बहुत बड़ी वजह है। और पुलिस प्रशासन का हर बार एक बार रटा रटा जवाब होता है कि जल्द यहाँ पर बैरिकेडिंग्स की जाएगी, इंडिकेटर्स लगाए जाएंगे, ट्रैफिक लाइट्स लगाई जाएगी, लेकिन वो सब कागजी कार्रवाई तक ही सीमित रह जाता है। जी खुशबू।
श्याम, क्या जो मृतक हैं उनके घर वालों को सूचित कर दिया गया है?
अब बिल्कुल खुशबू देखिए, 5:15 बजे की सुबह की घटना है और तुरंत ही परिजनों को जो है सूचित कर दिया गया था और परिजन भी अब जल्द ही मौके पर अस्पताल के अंदर पहुंचने वाले हैं। लेकिन अब जो घायल हैं उनके उपचार के लिए स्वास्थ्य विभाग पूरी मुस्तैदी से तैनात है। वहां पर पुलिस प्रशासन आता है और उनका उपचार चल रहा है। 2 की हालत अभी भी काफी गंभीर बनी हुई है, जो बावल के निजी अस्पताल के अंदर उपचार है। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया श्याम बाटला जिस तमाम जानकारी के लिए। और दर्दनाक सड़क हादसा Rewari में देखने को मिला, तस्वीरें सामने है टीवी स्क्रीन पर। खतरनाक ये हादसा और मोड़ पर कोई सिग्नल न होने की वजह से तेज रफ्तार गाड़ियों में टक्कर हो गई, जिस वजह से इस हादसे में 5 लोगों की जान चली गई।